हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में btsc anm counselling की जो लिस्ट आने वाली है उसी पर हम लोग चर्चा करेंगे कि कब आपकी counselling list अगले सप्ताह में आने जा रहे हैं, ऑफिशियली क्या जानकारियाँ हैं और आप लोगों की जो काउंसलिंग की प्रक्रिया है वो कब से शुरू होने जा रही है। क्योंकि btsc anm और भी बीटीएससी के जितने भी वैकेंसियाँ अभी काउंसलिंग होना बाकी है उन सारे कैंडिडेटों का एक ही क्वेश्चन है, एक ही कमेंट है। जितने भी मैसेजेज आते हैं उसमें एक ही क्वेश्चन रहते हैं कि हम लोगों की काउंसलिंग की प्रक्रिया कब शुरू होंगे, कब से स्टार्ट होने जा रहे हैं काउंसलिंग की प्रक्रिया। साथ ही एएनएम जो 10709 वाले कैंडिडेट हैं उनका counselling list भी अभी नहीं जारी हुआ है, तो उसको लेकर हम लोग इस वीडियो में क्लियरेंस जानेंगे कि आपकी जो counselling list है वो अगले सप्ताह में आ रहे हैं या कब आ रहे हैं। उन सारी बातों पर हम लोग इस वीडियो में सारा जो अपडेट है वो जान लेंगे। तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इससे आपको btsc anm की रिगार्डिंग सारे अपडेट मिलते रहते हैं। तो हम आपको बता दें कि जैसे आपकी काउंसलिंग की प्रक्रिया 17 से शुरू होने जा रही है, 17 अप्रैल के बाद, 17 अप्रैल के बाद आपकी काउंसलिंग की प्रक्रिया कभी शुरू कर सकते हैं। तो 17 से 20 अप्रैल तक में आप लोगों की काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो जाएंगे। और उसमें सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल जो काउंसलिंग होंगे वो एएनएम 10,000 जो ANM BTSC ANM 10,709 जो पोस्ट है उनकी बहालियाँ सब, उनकी जो काउंसलिंग की प्रक्रिया है वो पहले होंगे। उसके बाद x ray technician, OT technician, EGC technician और भी जो पोस्ट बचे हुए हैं उन सारे पोस्टों का काउंसलिंग इनके बाद किए जाएंगे। तो आप लोगों की counselling list कब तक आएंगे? जैसे कि सबके मन में है कि काउंसलिंग जो counselling list है वो कब तक जारी किया जाएगा, बीटीएससी के तरफ से जो counselling list जारी किए जाने हैं वो कब तक आ जाएंगे। तो जैसे कि 17 अप्रैल के बाद, 17 अप्रैल के बाद काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू करने की ज़्यादातर संभावनाएं हैं कि 17 के 1 से 2 रोज़ बाद आप लोगों की काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू कर दिए जाएंगे। जैसे कि जितने भी कोटेशन है उनको खोलने का समय 17 अप्रैल दिया गया है। तो उसके बाद निश्चित रूप से आप लोगों की काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू हो जाएंगे। और counselling list, counselling list उससे पहले आएंगे, counselling list आएंगे उसके बाद ही ना काउंसलिंग की प्रक्रिया स्टार्ट होंगे। तो यदि 17 के बाद काउंसलिंग की प्रक्रिया बीटीएससी करेंगे तो आपकी counselling list, जो counselling list है वो निश्चित अगले सप्ताह में आपको देखने को मिल सकते हैं। तो आपको यदि 17 के बाद काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू किए जाएंगे बीटीएससी के तरफ से, जैसे कि उसका प्रॉपर नोटिस भी निकाला गया है, तो 17 के बाद यदि शुरू किया जाएगा तो उनसे एक सप्ताह पहले counselling list जारी होते हैं। जैसे कि ये सप्ताह बीती गए जो अप्रैल के दूसरे सप्ताह थे, उसके बाद नेक्स्ट वीक में आप लोगों को जो फर्स्ट वीक थे ये लगभग हो ही गया, तो सेकेंड वीक में आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं। जैसे कि इसके counselling list को लेकर तो आपको अपडेट आ जाएंगे और उसके रिगार्डिंग मोबाइल पर मैसेजेज आने भी शुरू हो जाएगा। तो जैसे ही मैसेज आने स्टार्ट होंगे तो हम आपको सारा अपडेट बताएंगे। और जैसे कि हमने पिछले वीडियो में आपको बताए थे कि आप अपना जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है उसको एक्टिव करके रखें, क्योंकि जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर मैसेजेज आएंगे डायरेक्ट आपको जो काउंसलिंग लेटर लेकर जाने हैं ज्ञान भवन पटना में, क्योंकि आपकी जो काउंसलिंग है वो ज्ञान भवन पटना में होने जा रहा है। तो आपको यहाँ पर जो काउंसलिंग कॉल लेटर लेकर भी आने होंगे। तो काउंसलिंग कॉल लेटर आप डायरेक्ट मोबाइल से भी डाउनलोड कर लीजिएगा, जैसे आपके मोबाइल पर लिंक ही भेज दिया जाएगा काउंसलिंग कॉल लेटर डाउनलोड करने के लिए। और जैसे कि बीटीएससी पर भी लिंक प्रोवाइड किए जाएंगे तो बीटीएससी पर यह जो लिंक प्रोवाइड किया जाएगा तो उसमें भी आपको मोबाइल की आवश्यकता पड़ेंगे। तो आप लोग अपना मोबाइल नंबर जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है उसको एक्टिव ज़रूर कर लें। तो जैसे अपडेट आएंगे counselling list के रिगार्डिंग हम सारा अपडेट आपको बताते रहेंगे। और भी कोई जी कोई जानकारी आएंगे तो हम निश्चित ही आपको बताएंगे btsc anm के रिगार्डिंग और भी स्वास्थ्य विभाग के रिगार्डिंग। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.